हेलो माय डियर स्टूडेंट, इस लेक्चर वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि वे कौन सी प्रॉपर्टी हैं hydrogen की जो halogen के ग्रुप 17 के एलिमेंट के साथ रिजेम्बलेंस रखती है। तो आइए, चैप्टर है hydrogen और टॉपिक है resemblance of, ResemblanceofHydrogenwith halogen, halogen. तो पहली ही रिजेम्बलेंस है, पहला ही है electronic configuration, electronic configuration. Electronic configuration में भी रिजेम्बलेंस है। देखने का नज़रिया होना चाहिए, बस देखते हैं आप कैसे है। जैसे हैं halogen की एक बात समझ लीजिए, halogen का जैसे halogen में फ्लोरीन है और क्लोरीन है, इसका एटॉमिक नंबर 9, इसका 17, इसका कॉन्फ़िगरेशन होता है one S two, two S two, two P five. इसका होता है one S two, two S two, two P six, three S two, three P five. अब यहाँ पे देख पा रहे हैं कि लास्ट में केवल एक इलेक्ट्रॉन ही बचा है। जैसे ये इलेक्ट्रॉन एक ले लेगा, एक इलेक्ट्रॉन गेन कर लिया, ये भी एक इलेक्ट्रॉन गेन कर लेगा तो एफ माइनस हो जाएगा, एक ऐसा हो जाएगा सी एल माइनस हो जाएगा। इसका मतलब इसकी कॉन्फ़िगरेशन 2 8, इसकी 2 8 8, मतलब, मतलब इनकी जो कॉन्फ़िगरेशन है नोबल गैस की तरह हो जाएगी, नोबल गैस की तरह हो जाएगी। जो इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वह नोबल गैस के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को अटेम कर लेगा और मोर स्टेबल हो जाएगा। तो सेम उसी तरीके से hydrogen भी, hydrogen का एटॉमिक नंबर 1, वन एस वन, अगर एक इलेक्ट्रॉन मिला तो एक इलेक्ट्रॉन गेन करके ये बना लेगा एच माइनस, एच माइनस इसका मतलब 2, मतलब हीलियम की तरह इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किसकी तरह हो जाएगा, attain, attain electronic configuration of, electronic configuration of, configuration of Nearest noble gas, nearest noble gas कौन सी nearest noble gas? Like helium, helium की तरह इसका हो जाता है। जिस तरीके से हैलोजन एक इलेक्ट्रॉन गेन करके नियरेस्ट नोबल गैस के इलेक्ट्रॉनिक हैलोजन नोबल गैस के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को अटेन कर लेते हैं, उसी तरीके से Hydrogen भी, उसी तरीके से Hydrogen भी वन इलेक्ट्रॉन गेन करके अपने नियरेस्ट नोबल गैस के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को क्या कर लेता है, अटेन कर लेता है। अब जो अगली प्रॉपर्टी है वो, वो अगली प्रॉपर्टी है इलेक्ट्रोनेगेटिव करेक्टर। इलेक्ट्रोनेगेटिव करेक्टर की बात करें तो दूसरा सेकेंड प्रॉपर्टी है electronegative, electronegative character, electronegative character की बात करते हैं। तो आइए हम लोग इलेक्ट्रोनेगेटिव करेक्टर की बात करें तो सबसे पहले जिस तरीके से हैलोजन, ये क्लोरीन है, क्लोरीन का मतलब हैलोजन, हैलोजन एक इलेक्ट्रॉन आज इजीली गेन कर लेते हैं और इजीली गेन करके क्लोराइड आयन बनाते हैं, क्लोराइड आयन बनाते हैं, क्लोराइड आयन बनाते हैं। उसी तरीके से Hydrogen भी एक इलेक्ट्रॉन गेन करके हाइड्राइड आयन बनाते हैं। क्या बनाते हैं? हाइड्राइड आयन बनाते हैं। उसी तरीके से Hydrogen भी एक इलेक्ट्रॉन गेन करके हाइड्राइड आयन बनाता है। तो ये इलेक्ट्रोनेगेटिव करेक्टर भी Hydrogen में है कि एक इलेक्ट्रॉन गेन करके हाइड्राइड आयन बनाए। और अगला जो प्रॉपर्टी है ऑक्सीडेशन स्टेट, ऑक्सीडेशन स्टेट की देख लेते हैं। तो थर्ड है oxidation state, oxidation, oxidation state. जिस तरीके से देखिए एल्कली मेटल के साथ, जिस तरीके से एल्कली मेटल के साथ, मेटल के साथ हैलोजन आते हैं, एल्कली मेटल के साथ हैलोजन बनेंगे तो N A C L, K C L, K B R ये बनाएंगे और इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस वन, इनकी माइनस वन, इनकी माइनस वन होती है। हैलोजन की ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस वन होती है। उसी तरीके से अगर एल्कली मेटल के साथ Hydrogen का रिएक्शन करा दें, के सी के एच का रिएक्शन करा दें, सी ए इनका रिएक्शन करा दें, तो इनकी Hydrogen की भी ऑक्सीडेशन नंबर क्या होती है, माइनस वन होती है। इनकी भी ऑक्सीडेशन नंबर सेम जैसे halogen की माइनस वन, वैसे Hydrogen की भी, Hydrogen की भी माइनस वन। समझ गए होंगे आप लोग। तो आगे, आगे जो हम लोग अब डिस्कस करेंगे वो अगला जो पॉइंट है आयनाइजेशन एंथैल्पी। आयनाइजेशन एंथैल्पी की बात करेंगे तो थोड़ा सा हम इसको इरेज कर लेता हूँ। और oxidation ionization enthalpy next property है ionization enthalpy. Ionization, ionization enthalpy. जैसे हम लिथियम की बोलें तो लिथियम की आयनाइजेशन एंथैल्पी होती है 520। मैं मैं फ्लोरीन की बात करूं तो फ्लोरीन की आयनाइजेशन एंथैल्पी होती है 1680। और अगर Hydrogen की बात करूं तो Hydrogen की आयनाइजेशन एंथैल्पी होती है 1312। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि halogen के साथ इसकी ionization enthalpy much closer than alkali metal. Alkali metal के आयनाइजेशन एंथैल्पी के कंपैरिजन में Hydrogen की आयनाइजेशन एंथैल्पी मच क्लोजर है किसके, halogen के एलिमेंट्स के साथ। Liberation at anode, anode के साथ इसका लिबरेशन देखते हैं अब आखिर। Liberation, liberation at anode, liberation at anode. जिस तरीके से सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड का हम एक का हम अगर इलेक्ट्रोलिसिस करते हैं तो sodium ion plus chlorine ion. जिस तरीके से क्लोरीन आयन, अगर मैं बात करूं इनका तो क्लोरीन सॉलिड, क्लोरीन एनोड पे क्लोरीन गैस एनोड पे डिपॉजिट होती है और यह सोडियम कैथोड पे डिपॉजिट होता है। सेम उसी तरीके से सोडियम हैलाइड अगर लिया जाए, सोडियम हैलाइड लिया जाए और इसकी इलेक्ट्रोलिसिस करा दिया जाए तो जो सोडियम होता है वो कैथोड पे और जो Hydrogen होता है वो कहाँ पे, एनोड पे डिपॉजिट होता है, यह कैथोड पे होता है। तो देख रहे हैं कि हैलोजन से, हैलोजन अगर एनोड पे डिपॉजिट हो रही है तो हाइड्रोजन भी एनोड पे डिपॉजिट हो रहा है। बशर्ते यहाँ पे अगर साल्ट का सोडियम का हैलाइड लिए हैं तो यहाँ पे सोडियम का हाइड्राइड लेना पड़ेगा, तभी हाइड्रोजन एनोड पे डिपॉजिट होगी। अब आगे है एटमोसिटी में सिमिलरिटी। देखें अगर जैसे बा-, बात करूं सिक्स पॉइंट है एटमोसिटी की, एटसिटी, एटमिसिटी की बात करें तो जिस तरीके से क्लोरीन की एटमोसिटी टू, ब्रोमीन की टू, दो एटम ब्रोमीन के मिलकर के मॉलिक्यूल बनाते हैं, फ्लोरीन दो एटम मिलकर के एफ टू बनाते हैं, एटमोसिटी टू, आयोडीन के दो एटम मिलकर के आयोडीन मॉलिक्यूल बनाते हैं, सबकी एटमोसिटी दो दो एटम मिलकर के मॉलिक्यूल बनाते हैं। सेम उसी तरीके से हाइड्रोजन भी दो हाइड्रोजन मिलकर के एक मॉलिक्यूल बनाता है। जिस तरीके से हैलोजन दो एटम मिलकर के एक मॉलिक्यूल बनाते हैं, उसी तरीके से हाइड्रोजन भी दो एटम मिलकर के एक मॉलिक्यूल बनाता है। That is इनके भी एटमोसिटी भी क्या होगी, दो होगी। Formation of similar type of compound, formation अगला जो है formation of similar type of compound, formation of similar type of similar type of similar type of compound, compound similar type का फॉर्मेशन करता है। जैसे अगर मैं कार्बन की बात करूं, सिलिकॉन की बात करूं, नाइट्रोजन की बात करूं, तो हाई, हाइलो, हाइलाइट्स में देखें, जैसे कार्बन की बात करूं तो कार्बन टेट्राक्लोराइड, हैलाइड में अगर मैं सल्फर सिलिकॉन की बात करूं तो सिलिकॉन टेट्राक्लोराइड, नाइट्रोजन की बात करूं तो नाइट्रोजन ट्राइक्लोराइड। सेम इसी तरीके से हाइड्राइड की बात करूं तो methane, silicon tetrahydride, ammonia is formed. देख रहे हैं सिमिलर टाइप के कंपाउंड का फॉर्मेशन। हाइड्रोजन जिस तरीके से क्लोरीन टेट्रा कार्बन के साथ चार क्लोरीन जुड़ते हैं, उसी के साथ कार्बन के साथ चार हाइड्रोजन भी जुड़ता है। तो ये सिमिलरिटी है हैलोजन के साथ। और अगला जो सिमिलरिटी है कॉम्बिनेशन विथ मेटल, मेटल के साथ कॉम्बिनेशन करता है। तो आगे ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं कि combination of metal, combination with metal, जो हम अगला पॉइंट है वो है combination with metal, combination with metal. जिस तरीके से मेटल, अगर सबसे पहले हम ले लें मेटल की बात कर लें, सबसे पहले हैलाइड की बात करें, सबसे पहले हैलाइड की बात करें तो हैलाइड, हैलाइड में जैसे सोडियम है तो एन ए सी एल, जैसे कैल्शियम है तो सी ए सी एल टू। इसी तरीके से हाइड्राइड भी, हाइड्राइड भी एन ए के साथ ही एच और सी ए के साथ ही एच टू। देख रहे हैं सिमिलरिटी यहाँ पे कॉम्बिनेशन ऑफ मेटल का हाइड्रोजन के साथ और हाइड्रोजन के साथ ये सिमिलरिटी है। तो बच्चों आप लोग ढेर सारी सिमिलरिटी समझ गए होंगे कि हाइड्रोजन की सिमिलरिटी कहाँ कहाँ पे है, तो आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। तो आप लोग अब इसके बारे में अब समझेंगे कि कौन-कौन से डिफरेंसेस हैं, कौन से डिफरेंसेस हैं जो हाइड्रोजन को हैलोजन से अलग रखते हैं। तो ये अगले वीडियो में अपलोडेड है, इसको देख लेंगे आप लोग। Thank you for watching.